जी हाँ दोस्तों अगर आपका आधार कार्ड एक गलत मेंबर आईडी में लिंक हो गया है तो आप उसे घर बैठे अब सही कर सकते हैं इसके लिए आपको नगर निगम या फिर अपने ग्राम पंचा सचिप के चक्कर कारने के आप सकते नहीं हैं इसके लिए आपको समगर आपको आना है आप यहां पर देख सकते हैं आधार डी लिंक के लिए अनुरूद करें यह वाला ओप्सन जो आप देख रहे हैं आधार डी लिंक के लिए अनुरूद करें इस पर हमें किलिक करना है जैसी हम इस पर किलिक करते हैं यहां हमें अपनी उपर सदस आइडी प्र वह वाला मेंबर आईडी आपको यहां पर डाल देना है यहां इस वाले और नीचे आपको अपना आधार नंबर दर्ज कर देना है तो मैं यहां पर अपना मेंबर आईडी नंबर डाल रहा हूं कर नें और नीचे के तरफ यहाँ पर अपना आधहर क्रमांक जो है मैं टाइप कर रहा हूं तो आपको इसी पृकार से अपना आधहर नमबर डाल लेना है और जैसे ही आप पाधार नमबर डाल लेते हैं आप आधहर OTP के माध्यम से या फिंगरश के माध्यम से इसका verify कर सकते हैं तो मैं यहाँ OTP के माध्यम से कर रहा हूं हमारे आधार card में जो भी registered mobile number होगा उस पर एक OTP भेद दी जाएगी और जैसे हमारे पास OTP आ जाती है हमें यहाँ पर अपना OTP डालना है और स्विकार करें बटन पर क्लिक करना है तो दोस्तों मैं यहाँ आप देख सकते हैं स्विकार करें बटन पर क्लिक कर रहा हूं तो इस परकार से मैंने अपनी समगर आईडी को आधार card से डिलिंक करने के लिए अनुरूद कर दिया है आप नीचे यहाँ पर देख सकते हैं समगर पोर्टल में आपको आपकी फैमली आईडी समगर आईडी नाम इंदी में नाम जर्म कि थी एभं जेंडर यहाँ पर दिखला रहा हूं यहाँ यह श्कूर करने के लिए अनुरूद भैजें बटन पर क्लिक करेंगी जैसे हम अनुरूद बटन पर क्लिक कर देते हैं आप देख सकते हमारे पास समग रपोड़ा से एक मैसिज दिखलाई देता है सक्सेज आधार डिलिंक रिक्वेस्ट हैस बीन सेव्ड सक्सेफुली यह रिक्वेस्ट आइडी ऐसा हमें दिखलाई दे रहा है आधार डिलिंक का नुरोज सफलता के पास सबसे पहले पहुंच सकें